तो फ्रेंट्स आज की इस वीडियो में आप लोग को पाउर बैंक का एक न्यूज बताने वाला हूँ जो की दो दिन पहले आने की आया हुआ था आप लोग ने बहुत साही लोग ने देखा होगा वो न्यूज हमने टेलीगाम पे भी डाला था और आप लोग ने जादा तर टेलीगाम पे ही देखा होगा टेलीगाम वाट्सेप पे ही उनकी फोटो चल रही थी आपने कभी रियल न्यूज नहीं देखा होगा किसी भी एप्लिकेशन का जो इतना बड़ा फ्रॉड की आपके साथ पावर बैंक ने बहुत बड़ा फ्रॉड किया था यह आप लोग जानते होंगे तो यहाँ पे देखे क्या लिखा होगा था कम समय में लखपती बनने में लूटे लोग घंटे के हिसाब से ब्याज लेने के चक्कर में फ़र्जी बैंक में लोग के पैसे डूबे कंपनी ने एप को प्लेश्टोर सेट है ट्रेवल और यानि की ट्रेवल अप्लिकेसन और पावलंक प्लेश्टोर यह दोनों एप EPLICK एसे खेь। अब डिस्क सरे यह पूमतिर की सकते हैं लिंक भी पढ़ सकते हैं पूरा आसानी से पहले मैं आप को बता देता हूँ इसमें बहुत बढ़ा यानि कि इन्होंने डाल रखा है समाचार तो मैं आपको बता देता हूँ इसमें जो है विदेशी कमपनी थी यह पार बैंक और ट्रेवल जो है इसमें जो है बहुत साइब बहुत रूपे लगा है ठीक है न लाखो करोर रूपे लगा है इन्होंने और यह बहुत बहुत जादा 50 से 60 करोर रूपे लेके लगबग यहां से जा चुकी है विदेश की कमपनी थी विदेश चली गई इनका अब कुछ नहीं किया जा सकता पहली बात तो यह है बाकी इन पे केस चल रहा है साथ कुछ हो जाए ठीक है न इसमें SBI का जो एक यानि की ओनर ये कोई भी हो सकता है SBI का करमचारी था यहां पर दिखा जाता हूं मैं आपको आप थोड़ा सा स्क्रोल करेंगे SBI का कैसियर जो था जो बैंक में काम करता हूँ कैसियर उसने भी इसमें रुपे लाया रखा था ठीक है न तो यहां पर देखेंगे SBI का कैसियर ने 2.96 यानि 3 लाख रुपे का यानि की इन्वेस्टमेंट किया था 3 लाख रुपे उसके डूब गए इसके जैसे SBI के कैसियर जितने यानि भागलपूर का था इस सज्जन कुमार इसके जैसे कितने लोग होंगे जिन्होंने पावर बैंक एप्लिकेशन के अंदर इन्वेस्ट किया बहुत सारे एप्लिकेशन बहुत सारे लोगों ने इसमें रुपे इन्वेस्ट किया यहाँ पे देख लीजिए वायवसाई कुंदन यादाव ने बताया कि यहाँ एक इलेक्ट्रोनिक्स दुकानदार था जो यानि की छोटी मोटी दुकान होती है उसने धाय लाक रुपे लगाया होगा और एक आदमी ने एक लाक रुपे लगाया था और उसने भी पावर बैं आदमार का ट्रैवल में 24 आये 950 सेर पावर में 1000 सारे का नाम आ चुका है देख लिए सारे अपलिकेशन आचुका है सियर पावर जानकी नगर ठाना ध्रक्ष सुनील कुमार ने बताया कि वर्तमान में पावर बैंक, ट्रैवल, शेर पावर इंवेस्टमेंट कंपनी संबंदी छेत से ठगी मामले में किसी के द्वारा आवेदन नहीं दिया गए, नहीं कोई सिकायत दर्ज हुए, फिलहाल किसी के द्वारा इस तरह कि सिकायत नहीं की गए ठीक है ना, पर नीचे में आप यहाँ पे देखेंगे, तो यहाँ पे जो है, आप लोग देख सकते हैं, इन्होंने जो है, सिकायत दर्ज हो चुका है, ठीक है ना, अभी यह दो दिन पहले की न्यूज थी, और जो है, यानि कि कल के डेट मे भी एक न्यूज आई थी, कि पावर बैंक का जो और सियर पावर यह जो एप्लिकेशन है, इन पे मुकदमा चलाया जा चुका है, ठीक है ना, बाकी अब कुछ हो सकता है, तो वो तो पता नहीं नहीं होगा वैसे, अब आपके रुपे डूप चुके हैं, तो वापस तो नह ही आएंगे, ठीक है ना, पर आगे से सोच के रखे हैं कि यह एप्लिकेशन इन्वेस्टमेंट वाली जितनी भी एप्लिकेशन आती है, उन सब के पास रुपे यानि की जीरो रुपे होती है, वो जीरो से सुरुवात करते हैं, और करोर पती बनके वो लोग जाते हैं, ठीक आपने एक ही बार में 600 इंवेस्ट किया, आपको 10 दिन के बाद वो 1500 रुपे दे रहे हैं, ठीक है ना, 10 दिन में आपको 1500 दिया, बाकी जो आपके पास 400 रुपे था, वो जब तक किसी और यूजर को देंगे, ठीक है, फिर वहाँ से वो इंवेस्ट करेगा 600 रुपे, फिर किसी और को देंगे, तो इस तरीके से इनका सरकल चलता रहता है, एक साइकल चलता रहता है, तो इसी के बीच में ये लोग फसे रहते हैं, ठीक है ना, पुरी पुरी बात आपको मैंने समझा दिया, आप लोग का पैसा आप ही लोग को वापस किया जाता है, और जो इनका, पुरा करने के लिए नाम पे रखते हैं, टार्गेट रखते हैं, कि इतने रुपे होने चाहिए, जितना हम ले, यानि माली ये 50 करोर का टारगेट है, तो ये 50 करोर आप लोग इसे करवाएंगे, कैसे भी करवाएंगे, आपको अच्छे अच्छे उफर देंगे, जैसे इन नहीं ठीक है अब आप लोग के पैसे डूब गए तो आप लोग क्या करेंगे तो आप छोटी मोटी यानि की जो भी एप्लीकेशन है कम से कम इंवेस्टमेंट कीजिए अब देखें डेड़े लाख रुपे इन्वेस्ट तो कभी करना ही नीची है यह एप्लीकेशन बैंक तो आप लोग का पैसा आप लोग को वापस किया जाता है और जो पैसे इनको यानि टार्गेट करना रहता है वो टार्गेट पूरा करके लोग अपने यानि की देश अपने जहां पे इनको जाना होता है और इनका जो है एक ही मकसद होता है कि आप लोग का पैसे को लूटना ठ चुके हैं और काफी साहे लोग डूब चुके हैं तो आगे से हमेशा ध्यान रखिए है कि किसी को भी ऐसी एप्लिकेशनों के बारे में सजेस्ट मत कीजिए हाँ करना भी है तो मिनिमम कीजिए जो हाँ 600 पे 600 पे से जादा किसी भी एप्लिकेशन में लगाना भी नीचीए 600,000 बहुत है इससे उपर हजार दोजार पांच या दस या लाख इतना कभी नहीं लगाना चीए क्योंकि एप्लिकेशन कुछ दिन चलती है उसके बाद भाग जाती है यह सब को ट्रस्टिड एप्लिकेशन यह प्लेश्टोर पर आ जाने के बाद यह मत समझे कि प्लेश्टोर पर रह सके तो आप लोग प्लेश्टोर पे तो कोई बिलादा प 왜 जाता है अथारा सोरे देंके कोई भी आ जाएगा आप लोग भी चाहलें तो अप्लीकेशन बनाकर अठाश्रे पे देखर आप भी आ सकते है प्लेश्टोर पे तो ऐसा काम नहीं करना चीटी ठीक कॉर लू